प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। विद्युत आपूर्ति की विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए राउरकेला इस्पात संयंत्र के सिलिकॉन स्टील मिल कॉम्प्लेक्स में नए अत्याधुनिक 6.6 केवी स्विच बोर्ड का उद्घाटन। SAIL RSP के एचआरडी सेंटर में सानिध्य एक मेंटर कनेक्ट कार्यक्रम आयोजित और SAIL हॉकी अकादमी का कैडेट सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय कोचिंग शिविर के लिए चयनित। अब समाचार विस्तार से। विद्युत आपूर्ति की विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए 29 जुलाई 2023 को SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के सिलिकॉन स्टील मिल कॉम्प्लेक्स में एक नए अत्याधुनिक 6.6 केवी स्विच बोर्ड का उद्घाटन किया गया। नई सुविधा का उद्घाटन RSP के कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी ने मुख्य महाप्रबंधक इलेक्ट्रिकल श्री एम के मोहंती, मुख्य महाप्रबंधक मैकेनिकल श्री आर एन राजेंद्रन, मुख्य महाप्रबंधक ऑटोमेशन और इंस्ट्रूमेंटेशन श्री सुदीप पाल चौधरी और मुख्य महाप्रबंधक विद्युत वितरण श्री दिलीप कुमार भंज की उपस्थिति में किया। इस अवसर पर संयंत्र के कई महाप्रबंधक, वरिष्ठ अधिकारी और बड़ी संख्या में विद्युत वितरण एवं संबंधित विभागों के कर्मचारी उपस्थित थे। नया स्विच बोर्ड अत्याधुनिक वैक्यूम सर्किट ब्रेकर और संख्यात्मक रिले से सुसज्जित को पुराने एनजीएफ निर्मित एमओसीबी के स्थान पर लगाया गया, जो 1980 के दशक की शुरुआत में स्थापित किया गया था। समापन समारोह में बोलते हुए कार्यपालक निदेशक वर्क्स ने परियोजना के सफल समापन और पूरे सिलिकॉन स्टील मिल कॉम्प्लेक्स पर इसके सकारात्मक प्रभाव पर प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने उद्योग की बढ़ती मांगों को पूरा करने और उच्चतम स्तर की बिजली आपूर्ति की विश्वसनीयता सुनिश्चित करने के लिए आधुनिक बुनियादी ढांचे में निवेश के महत्व पर जोर दिया। उल्लेखनीय है कि मूल स्विच बोर्ड की पुरानी तकनीकी ने इसे अप्रचलित बना दिया था, जिससे बिजली आपूर्ति की विश्वसनीयता संदेहास्पद हो गई थी। सावधानीपूर्वक योजना और समन्वय के अनुकरणीय प्रदर्शन से पूरे सब स्टेशन को बिना किसी उत्पादन हानि के बदल दिया गया। यह उपलब्धि स्थानीय एएमआर फंड से 742 लाख रुपए के सहयोग से हासिल की गई। Messrs Schneider Electric Infrastructure Limited SEIL द्वारा प्रारंभ की गई प्रतिष्ठित परियोजना नए स्विच बोर्ड की कमीशनिंग से समाप्त हुई, जो एसएसएम कॉम्प्लेक्स की बिजली आपूर्ति सुविधा को महत्वपूर्ण रूप से मजबूत करने के लिए तैयार है। बढ़ी हुई विश्वसनीयता और अत्याधुनिक तकनीकी के साथ नई स्थापना सिलिकॉन स्टील मिल के महत्वपूर्ण कार्यों के लिए निर्बाध विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करती है। अत्याधुनिक स्विच बोर्ड की स्थापना राउरकेला इस्पात स्टील प्लांट के बुनियादी ढांचे को आधुनिक बनाने और क्षेत्र में अग्रणी इस्पात उत्पादक के रूप में अपनी स्थिति को मजबूत करने के निरंतर प्रयासों में एक महत्वपूर्ण कदम है। नए स्विच बोर्ड की सफल कमीशनिंग विद्युत वितरण विभाग, सिलिकॉन स्टील मिल कॉम्प्लेक्स और Messrs Schneider Electric Infrastructure Limited SEIL के संयुक्त प्रयासों का एक प्रमाण है और विद्युत वितरण क्षेत्र में उत्कृष्टता और नवाचार के प्रति उनकी प्रतिबद्धता की पुष्टि करती है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के मानव संसाधन विकास केंद्र की एक पहल मेंटर कनेक्ट सानिध्य का आयोजन 29 जुलाई को मानव संसाधन विकास केंद्र में किया गया। मुख्य महाप्रबंधक एचआरडी सुश्री राजश्री बनर्जी और महाप्रबंधक डीआईसी सचिवालय श्री एस मालिक ने सत्र की अध्यक्षता की। तेईस नवयुक्ति प्रबंधक प्रशिक्षार्थियों ने अपने मेंटरों सलाहकारों के साथ कार्यक्रम में भाग लिया। सुश्री बनर्जी और श्री मल्लिक ने संरचित सत्रों के माध्यम से कार्यक्रम के महत्व और लाभों के बारे में चर्चा की, जिससे मेंटरों और प्रशिक्षार्थियों को भूमिकाओं और जिम्मेदारियों को समझाने में मदद मिली। साथ ही विकल्पों पर प्रकाश डाला गया और कैरियर की दिशा तय की गई। मेंटर कनेक्ट को मान्य करने के लिए सुश्री राशि बनर्जी और श्री एस मलिक की उपस्थिति में परामर्शदाता और उनके संबंधित प्रशिक्षकों के बीच एक परामर्शी समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। कार्यक्रम का संचालन सहायक महाप्रबंधक एचआरडी श्री के के जायसवाल द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य संबंधों को बेहतर बनाने, संचार अपेक्षा स्थापित करने और विकास के लिए कौशल क्षेत्रों की रूपरेखा तैयार करने के लिए लक्ष्यों की पहचान करना है। मेंटर मेंटी संबंध नए लोगों को संगठन के अनुभवी कर्मियों के मार्गदर्शन में व्यक्तिगत और संगठनात्मक विकास की खोज और एहसास के साथ साथ कंपनी के लक्ष्यों और उद्देश्यों के साथ तालमेल बिठाने में मदद करने के लिए है। कुआरमुंडा पार्श्वांचल ब्लॉक के जयडेगा पंचायत के धुआंकाटा गांव के श्री थीबू और श्रीमती रूनी नानवर के पुत्र तथा राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के SAIL हॉकी अकादमी के द्वितीय वर्ष के प्रशिक्षु देवनाथ नानवर को सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय कोचिंग कैंप में भाग लेने के लिए चुना गया है। कोचिंग कैंप 21 अगस्त से राउरकेला के बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम में शुरू होगा। देवनाथ नानवर, जो वर्तमान में दसवीं कक्षा के छात्र हैं, वे 2022 में एसएचए में शामिल हुए थे। उन्होंने तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 में राष्ट्रीय स्तर पर पदार्पण किया है। हॉकी के प्रति देवनाथ की उत्साह और समर्पण ने उन्हें एक अच्छे स्कोरर और आक्रामक खेल में उत्कृष्टता हासिल करने में मदद की है। इसी के साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।